हेलो दोस्तो मैं निर्मल आप सबकी दोस्त मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो तो आज हम न्यूबॉन बेबी के लिए सॉक्स बनाएंगे क्रोशी पे हम बनाएंगे न्यूबॉन बेबी के लिए जुराफ जो बनाने में बहुत ही असान है और आप उस जुराब को एक घंटे में आप छोटे बच्छे के लिए जुराब बना सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम जुराब बनाना शुरू करते हैं हम करोशी पर बनाएंगे जुराब क्योंकि बहुत ही कामून में जुराब बन जाएगी तो यह दिखिए पहले हम इसमें इस तरह से एक magic ring बनाएंगी इस तरह से double करके तो यह दिखिए इस तरह से हमारा धागा जो है double हो जाएगा तसमे करके भी आपको दिखा देती हूँ और अब देखिए यहाँ पर हम तीन चेन बना लेंगे एक दो तीन और अब हम यहाँ पर double crochet तीन बनाएंगे यह जो हमने तीन चेन बनाई हैं इसे भी हम double crochet गिनेंगे तो total हमने यहाँ पर 4 डबल samurai बनाने हैं यह देखिए 3 हो गए एक और बनाएंगे तैन डबल गरोशे हमने बनाएं और एक हमारा यहाँ पर जो चेन वाला है उसे भी हम double करोशे गिनेंगे आगे देखिए एक चेन करेंगे और फिर से चार डबल क्रोशिय बनाएंगे फिर से चार डबल क्रोशिय बना लिए इस तरह से हमने चार सेट बनाने हैं दो बना लिए हैं दो और बनाएंगे हम फिर से चेन करेंगे और फिर से हम चार बनाएंगे तो यूँ यहाँ पर चेन करना बोल गए चेन करेंगे एक और चार हम और बनाएंगे तो यह देखिए दोस्तों इस तरह से हमने चार सेट बना लिया है और अब हम यह वले धागे को खीच देंगे यह देखिए इस तरह से खीच देंगे यहाँ पर बिलकुल इसका साथ में चोटा सा होल हो गया अब हम यहाँ पर इसको क्लोस करेंगे स्लिप स्टेच से भी देखिए इस तरह से हमने क्लोस कर दिया इसको अब देखिए तीन चेन बनाएंगे और नीचे यहाँ पर दो डबल क्रोशिय बनाएंगे तो यह टोटल हमारे तीन डबल क्रोशिय हो जाएंगे एक हमारा यह हो गया दो हमने और डाल लिए तो तीन हो गये अब हमने यह जो चार-चार के हमने सेट बनाये है इसके अंदर देखिए तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे एक चेन बनाएंगे फिर से इसी में तीन डबल क्रोशिय और बनाएंगे अब आगे देखिए इस वाले होल में तीन डबल क्रोशिय डालेंगे सोरी दोस्तों आगे फिर से हमने जो चार बनाये है उनमे से बीज में तीन डबल क्रोशिय डालेंगे फिर से एक चेन करेंगे फिर इसी होल में दोबारा तीन डबल क्रोशिय डालेंगे फिर से आगे वहले होल में डालेंगे तीन डबल क्रोशिय सोरी दोस्तों यह हमने बीज में जो हमने बीज में तीन डबल क्रोशिय डालेंगे वह हम नहीं डालेंगे छोड़ा सा मिस्ट्रिक हो गया था तो चलिए मैं आपको दुबारा बता देती हूं यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करके यहां आ जाएंगे और यह जहाँ पर हमने यह चार का सेट बनाया है इसके बीज में हम तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे तीन चेन कर लेंगे पहले पर फिर हम इन दोनों के बीज में जो चार का सेट बनाया है उसमे से 3 डबल क्रोशिय बनाएंगे यह हमारे 3 डबल क्रोशिय होगे एक चेन होगे फिर 3 डबल क्रोशिय बनाएंगे कर अब आगे फिर से जो चार वाला बनाया हमने उनके बीच में यह दिखिया यहां पर यहाँ पर फिर से हम यह ने जो चार बनाए हैं इनके बीच में हमने दो के बीच में यहाँ देखिए यह चार बने हुए हमारे तो यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशे बनाएंगे एक चेन करेंगे फिर से इसी होल में दुबारा तीन डबल क्रोशे बनाएंगे फिर से आगे वाले सेट में बनाएंगे ये जो उमारे चार डबल क्रोशे बने हुएं इसमें बनाएंगे दोनों के बीच में दो इधर और दो इधर रखके तीन डबल क्रोशे बनाएंगे फिर से एक चेन करेंगे तीन डबल क्रोशे और बनाएंगे तो ये देखिए जुस्तो इस तरह से आगे हम फिर से इस वाले में ये जो चार के सट बनाया है इनके दो इधर और दो इधर और बीच में हम तिन डबल कुछे बनाएंगे फिर से एक चेन करेंगे और फिर तीन डबल कुछे बनाएंगे आगे हम लोग यहाँ पर इसके साथ स्लिप स्टेच कर देंगे अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और नीचे वाले होल में तीन डबल कुछे बनाएंगे यहाँ पर दो बनाएंगे एक हमारा तीन चेन वाला हो गया दो और बना देंगे तो यह हमारे तीन हो गये अब हम इस वाले जहां पर हमने तीन तीन बनाएं तीन इधर तीन इधर बनाएं बीच में हम फिर से तीन तीन डबल कुछे बनाएंगे तीन बनाने के बाद चेन करेंगे फिर तीन बनाएंगे इस तरह से दो चेन करतेंगे फिर यहां पर दुबारा तीन डबल क्रोशे बनाएंगे फिर आगे बाले में यहां पर बीच में तीन डबल क्रोशे बनाएंगे अब आगे फिर से जहां पर हमने तीन तीन डबार बनाए थे उस वाले में फिर से दो बार तीन डबल क्रोशे बनाएंगे फिर से तो चेन करेंगे फिर दुबारा इसे में बनाएंगे आगे हम इस वाले होल में बनाएंगे तीन डबल क्रोशे यह अब हम यहां पर तीन तीन बनाए थे उसमें फिर से दो बार तीन डबल क्रोशे बनाएंगे दो चेन बनाने के बाद फिर से दो चेन बनाएंगे और तीन डबल क्रोशे बनाएंगे इसमें अब हम इस वाले होल में तीन डबल क्रोशे बनाएंगे आगे फिर से तीन तीन वाले बनाएंगे तीन डबल क्रोशे बनाएंगे और तीन डबल क्रोशे बनाएंगे तीन डबल क्रोशे बनाएंगे तीन डबल क्रोशे बनाएंगे यहां पर इसको जोएंट कर देंगे तो यह देखे इस तारे से यह हमारी स्कुाइर जो है इस से हमारी स्कुाइर जो है एक टिकी बन गई है अब यहां पर हम धागे को कट कर लेंगे यह देखे थोड़ा सा धागा लंबा छोड़ देंगे अब हम इसको आगे देखिए दूसरे वाला हम धागा टेच्च करने वाले हैं दो कलर में बनाएंगे तो यह देखिए दूसरे कलर का धागा है तो वो देख लिएजिए हम कैसे स्टार्ट करेंगे अब हम यहाँ पर यह जहाँ पर हमने यह तीन का बनाय था तीन तीन बनाय थे तो यहाँ हम सेंटर से इसको स्टार्ट करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर आप किसी भी तरफ से यहाँ पर यहाँ पर किसी भी एक कॉर्णर से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको देखा देती हूं, इस तरह से हमने तीन चेन बनानी है, फिर से हमने इसी में डालनी है, आगे हम इसमें सब में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, इस तरह से डबल क्रोशिया बना लिया, फिर आगे, सब में एक-एक डबल क्रोशिया हम बनाते हुए इसको, आगे बढ़ेंगे, तो इसको आपने ध्यान से देखना है, आगे देखिए, यआँपर हमने याँपर यह तीन-तीन वाला बनाया था, तीन इधर, तीन इधर, इसके साथ में यह वाला जो होले, यहाँपर हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे इस चीज का आपने ध्यान रखना है और आगे हम यहाँ पर फिर से तीन तीन ही बनाएंगे तीन डबल क्रोशे बनाने के बाद दो चेन और फिर तीन डबल क्रोशे अगे फिर से देखिए इस वाले होल में साथ में यहाँ पर इसमें हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे जैसे हमने यहाँ बनाए हैं वैसे ही यहाँ पर भी दो डबल क्रोशे बनाएंगे और बाकी समें एक एक सिंगल सिंगल डबल क्रोशे बनाते हुए इसको कंप्लेट करेंगे तो आप देहान से देखिए इसको तो यहाँ दो डूसे हम ने यहाँ से यह दिखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू यहाँ पर हमारे नो डबल क्रोशिया हैं तो इस तरफ भी हमने नो डबल क्रोशिया बनाने हैं तो देखिए अभी हमारे कितने बने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ तो एक double crochet हम और बनाएंगे तो वो हमारा इस वाले hole में आएगा जैसे हमने यहाँ पर बनाए था तो यह थी यह हमारा 9 double crochet है दोनों तरफ हमारे हो गए है तो अब हम क्या करेंगे यहीं से हम वापस आएंगे हम नीचे यहाँ तक यह वाला पाट हमने इस तरह से नहीं cover करना है देखिए यह वाला पाट हम ऐसे ही छोड़ देंगे और यहाँ से यहाँ तक हम बनाएंगे तो वो देख लीजिए फिर से एक chain करेंगे वापस मुड़ेंगे और यहाँ पर फिर से एक एक में डबल क्रोशिया बनाते हुए वापस जाएंगे इस तरह से बनाते हुए हम आगे बढ़ेंगे तो यह देखिए दोस्तों सब में हम एक एक बढ़ाते हुए फिर से हम आगे यहाँ पर हम फिर से दो डबल क्रोशिय इसके साथ जहाँ पर हम तीन तीन बनाते हैं इसके दोनों तरफ हम दो दो डबल क्रोशिय हर बार बनाएंगे जैसे हमने यहां पीछे यहां बनाए थे अब हम फिर आगे इसके साथ बनाएंगे इस तरह से यह हमारा जो है बढ़ता जाएगा अब आगे यहां पर फिर से तीन डबल क्रोशिय बनाने हैं फिर से तो चैन करेंगे फिर से तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे यह हमारा एक कोर्नर जो है दिखाई देगा बेच में यहां पर हमारा सेंटर आएगा यह हम फिर से इसके साथ दो डबल क्रोशिय बनाएंगे तो यह देखिए दोस्तो इसी तरह से हम आगे बढ़ते हुए जाएंगे और तो मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना हमने इसको बनाना है आगे आगे आप चाहे तो एक ही कलर में बना ले चाहे तो आप यह वाला कलर भी बीच में डाल के आगे इसको बढ़ा सकते हैं तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि कितना बढ़ा हमने इसको बनाना है तो यह देखिए दोस्तों मैंने इसका दूसरा हिस्सा जो है बना के रखा हुआ है एक सॉक्स का मैंने यह बट पेर बना के रखा हुआ है यह देखिए इस तरह से मैंने आपको यह दिखाया है तो यह देखिए इतना बड़ा हमने इसको बनाना है यह देखिए इतना बड़ा ये बनेगा तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि टोडल हमने इसके कितनी लाइन्स बनानी है ये वाला जो हमने बनाया है महरून वाला हिस्सा तो इसमें हमने ये तीन बनाई थे यहां से हमने आ रहे हैं स्टार्टिंग वाला पोईट था लिए जिस दार्टिंग फोईट और इसके ऊपर दो बर और बनाया था यह हमारे टोफgel यहां पर तीन-फ़ तीन उसके बाद हमने यह लाइट कलर वाला जो बनाया क्रीम कलर वाला तो रिखिए एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नूँ दस तो दस यह होगे और तीन यह नीचे वाले तो टोटल यह हमने तैरा लाइन बनाई है जानिके थार्टीन लाइन बनाई है यहाँ से भी आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पांच चैस शाथर आठ नूँ दस ब्यारा ठेरा तो यहां तक हम ने यह 13 line जो है बनाई है आप चाहें तो बड़ा जैसे आप अपने लिए या बड़े बच्शी के लिए बनाना चाहते हैं तो इसको और बड़ा बना लीजे उतनी lines आप ज़्यादा डाल लीजे अगर और छोटा बनाना चाहते हैं तो एक दो line आप और कम कर स तो चलिए मैं भी आपको दिखाती हूं कि इसको हमने कैसे आगे बनाना है तो यह देखे दोस्तों इसको अब हम जब आप बनाएंगे तो आप इसमें एक चीज़ का ध्यान लगए यह देखे आप इस तरह से करेंगे तो आपकी यह जो कॉर्णर है दोनों इस तरह से आपस मे लिए मैं तो जाने चेहीं एक दम अम् Si ob इस तरश से भी करेंगे तो भी देखिए इस क्वायर होना चाहिए आपका यह जाए इस तरह से ऐसी भी बनाते हैं तो आपका कोना बन जाता है यह देखिए अगर इस तरह है जब मोड़ते हैं तो भी आपका ये कोना बन जाता है रजाइन आप इसके अंदर कुछ भी डाल सकते हैं जैसे भी डाले लेकिन कोने आपके इस तरह से इस स्क्वाइर पीस बनना चाहिए तो आगे आप देखिए हम इसको प्रोशिय से ही स्लाइ कर लेंगे यहां पर हम लोग पहली एक स्टरफ इसकी सिल लेंगे तो यह देखिए दोस्तों हम यहां पर कॉर्णर से इस तरह से धाका लेंगे तो पहले हम इस तरह से सिलेंगे और अब हम यहां पर एक एक स्टिच को पकड़ेंगे कॉर्णर से यह देखिए इस तरह से इसको इस तरह से लेंगे इस तरह से हम लोग इसको slip stitch करते हुए joint करते जाएंगे देखे तो क्रोशिय से सिलना बहुत ही असान है अब बहुत ही जल्दी इसकी सिलाई हो जाती है इस तरह से हम slip stitch से थोड़ा सा हाथ जो है हम lose रखके बनाएंगे क्योंकि अगर हमारा हाथ 差 more tight होगा तो हमारा यह मुझा जोह ही कठा हो जाएहा थोड़ा सा शरिंग सा होने लग जाएगा इस तरह से एक एक तागल से पकड़ना है इस तरह से इशस्टिछ से joint कर लेना है इस तरह से इस तरह से यह बहुत ही easily बहुत ही सफाई से शिलता है चलिए मैं भी आपको सिलाई करके आगे दिखा देती हूं तो यह देखिए दोस्तों इतना हिसा हमने इसका सिलाई कर लिया है यह देखिए यह वला हिसा हमने इतना हमने सिलाई कर लिया है और यह वला हिसा हमने छोड़ दिया है तो यह वला हिसा देखिए किस तरह से हमने यह यहां पर इस तरह से हमने इसको सिलाई करना है यह वले हिस्थे को हम देखिए मैं भी आपको दिखा देती हूँ यहां पर इस तरह से हम क्रोशे से ही इसको भी सिल सकते हैं तो यह देखिए यहां पर हमने सेंटर में यासवे देखिए यह वला हिस्था हम इस तरह से पकड़ेंगे इस तरह से हम पेले इसको जोइट कर लेंगे इस तरह से इसको यहां पर धागे से इसी धागे से हम इस तरह से गुमाके यह देखिए इसी तरह से हम क्रोशिय से ही इसको स्लाई कर लेंगे देखे थोड़ा से मेरा धागा यहाँ पर कम है तो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ इस तरह से हम पकड़के यह जैसे हमने यहाँ पर हमने एक एक चेन लेके धागा उपा से पर इस तरह से मने स्ट्रिप स्ट्रिच से जोड़ा है इसको भी हम इसी तरह से स्लिप स्ट्रिच से जोड़ देंगे देखे आप चाहे तो करोशिय से सिल लें चाहे तो आप सुझी से भी सिल सकते हैं जैसा भी आपको सही लगे आप वैसे ही इसको बना सकते हैं करोशिय से थ तो यह देखिए दोस्तों यह इस तरह से हमने इसकी सिलाई करेंगी तो यह इस तरह से कुछ देखाई देगा सिलाई करने के बाद क्योंकि हमने इसके कॉर्णर से लिए आगे देखिए हमने यह वाला जो हिस्सा है यह भी हमने यहां तक हम इसका जो हिस्सा है आधा इसको सिल कि अखे गे तो यह देखिए दोस्तों हमने इसको इस तरह से चिलिए है डी ऐा यह इन दोनों की चिलाई कर दी है दोनों दरश तरह इस तरह से यहां से किश्पक सार में आधा सिला है तो आगे तो यह देखिए दोस्तों यह हमारे जो शोज है बिल्कुट रडी हो गए है सलाई करके हमने इनको रडी कर दिया है तो इनकी शेप भी बहुत अच्छी सी आई है यह जिरो साइज से लेके छह मैने के बेबी को यह जो जोते हैं पैना सकते हैं आप चाहे तो यहां पर डोरे भी डाल सकते हैं चाहे तो आप ऐसे ही पैना सकते हैं तो यह देखिए मैने यहां पर बटन लगा दिया है आप भी चाहें तो इसमें बटन लगा सकते हैं यहां पर देखने में बहुत ही कॉपसूरत से शूज बन गए हैं एक दम प्यारे से बहुत अच्छी लगते हैं बन जाने का तरीका कैसा लगा वीडियो अची लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए चैनल पर पहली बार रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफकेशन आपको मिल सके तो चलिए दोस्त तो मिलते हैं आगे को और आपके लिए नए अड़सर डेजाइन लेके तब तक आप सब खुश रहें हसते रहें मुस्कुराते रहें